नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ paneer pulao. अब ये जो पुलाव है ना, इतना खाने में मज़ेदार लगता है ना। अब जब भी आपके घर पर पनीर आता है तो आप सोचते हैं उसकी सब्ज़ी बना ले। अरे भाई, कभी उसका पुलाव भी बनाओ, ये इतना स्वाद वाला लगता है, इतना खिला खिला पुलाव है। तो सबसे पहले ये खिला खिला पुलाव बनाने के लिए हम ना सबसे पहले चावल बनाएंगे। तो मैंने यहाँ पर ये दो कप छोटे वाले चावल लिए। आप बासमती जो या फिर आपके घर पर इस्तेमाल होते हैं वो आप ले सकते हैं। पानी से अच्छे से इसे हम वॉश कर लेंगे दो से तीन। उसके बाद गैस को ऑन करके कढ़ाई रख दी है, एक चम्मच तेल डाल दिया है। जैसे तेल गर्म हो जाए तो इसके अंदर आपको ये चावल डाल देने। मैंने चावल को भिगोया नहीं है, आप चाहे तो दस से बारह मिनट के लिए भिगो सकते हैं। दो कप चावल में आपको तीन कप पानी डालना है जब आप कढ़ाई में पका रहे हैं तो, और स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। अब इसे आपको ढककर नहीं पकाना है, इसे खुला ही पकाना है जब तक इसका पानी सूख जाए। बीच बीच में इस तरह से मिलाते रहना ताकि नीचे से चावल चिपके ना। और आप देखेंगे कि इतनी क्वांटिटी के अगर आप कढ़ाई में ये बना रहे हैं ना चावल, तो पानी सूखने में लगभग छः से सात मिनट लगेंगे। तो बीच बीच में इस तरह से मिलाते रहना। अब आप देख सकते हैं लगभग समय हो चुका है, तो बिल्कुल थोड़ा सा ही पानी रह चुका है चावलों के बीच में। तो बस इसे ढक देंगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर, बिल्कुल धीमी आंच पर पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो लगभग यहाँ पर पाँच मिनट हो चुके हैं और ये चावल बनकर तैयार है। अब इसे है ना आपको इस तरह से मिला लेना है और देख सकते हैं कितने खिले खिले बने। इसे ठंडा होने देना बाहर रखकर। जब ये ठंडे हो जाए उसके बाद हम पुलाव बनाएंगे। तो पुलाव बनाने के लिए पैन में डाल दिया है आधी चम्मच तेल और आधी चम्मच बटर। दोनों ही जैसे गर्म हो जाए ना तो इसके अंदर आपको डालना है चौथाई चम्मच जीरा, साथ ही साथ आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच धनिया पाउडर। तेल और बटर के अंदर इसे अच्छे से भूनना है मसालों को और उसके बाद तुरंत ही इसके अंदर आपको डाल देना है एक कटा हुआ टमाटर, दो कटी हुई हरी मिर्ची और एक टुकड़ा मैंने ले लिया था पनीर का, छोटा सा ही लिया था, उसे एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में पनीर को काट लिया। आप पनीर ज़्यादा भी डाल सकते हैं, कम भी डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर है क्योंकि पनीर का पुलाव है। हल्का सा सभी चीज़ों को दो मिनट तक भूनें, फिर इसके अंदर चावल डाल दें ज़रूरत के अनुसार जितना आप पुलाव बना रहे हैं। थोड़ा सा नमक और डालना, नमक हमने चावल को पकाते वक्त तो डाला ही था पर इसमें थोड़ा सा डाल दीजिएगा। और थोड़े से धनिया के पत्ते डालकर इसे लगातार इसी तरह से चलाते जाओ और अच्छे से पकाएं। लगभग दो से तीन मिनट के लिए तेज़ आंच पर ही इसे पकाना है, अच्छे से मिलाते जाना, पकाते जाना। सच बता रही हूँ, ऐसा पनीर का पुलाव आपने कभी नहीं खाया होगा। इसका स्वाद इतना बढ़िया है। अगर आपको कुछ मज़ेदार खाने का मन कर रहा है, घर पर मेहमान आए हैं, तो दाल फ्राई जीरा राइस तो आप हर बार बनाते हैं, कभी इस तरह से बनाइए पनीर का पुलाव, कुछ अलग है। छोटे चावल उसमें आप देख सकते हैं कितना खिला खिला पुलाव बनाए थे। ट्राई करना और यहाँ तक आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। Thank you for watching.